क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल होता है, कब क्या हो जाए कोई नहीं जानता। टीम इंडिया वेस्टइंडीज के खिलाफ मैच में जीत गई, 6 विकेट से जीत हासिल की, लेकिन आखिरी ओवर ने सबकी धड़कनें बढ़ा दी। इतना ज्यादा रोमांच दिखाई दिया कि हर कोई हैरान रह गया, दांतों तले उंगली दबाने लगा। अब आइए हम भी आपको एक एक गेंद करके बताते हैं कि आखिरी 6 गेंदों में क्या हुआ। एलन गेंदबाजी पर थे, पहली गेंद डाली धवन को, 2 रन आ गए, मिस फील्डिंग का फायदा मिल गया। दूसरी गेंद डाली, फिर धवन पर स्ट्राइक थी, 1 रन मिल गया। अब पांडे सामने थे, पांडे ने 1 रन और ले लिया, गेंद हो गई 3, रन चाहिए 2। सब कुछ ठीक ठाक है, मैच यहां पर टीम इंडिया के हाथ में था, लेकिन आगे किस तरह से पलटा आप देखिए। चौथी गेंद भी धवन के बल्ले से नहीं लग पाई और सीधा फील्डर के पास चली गई। यहां पर कोई रन नहीं आया और मैच फंस गया। अगली गेंद थी पांचवी, धवन ने शॉट उठाकर लगाने की कोशिश की, लेकिन गेंद सीधा फील्डर के हाथ में चली गई और पोलार्ड ने कैच पकड़ लिया। धवन 92 रन बनाकर आउट हो गए और अब एक गेंद पर 1 रन चाहिए था, नहीं बनता तो मैच टाई हो जाता। और आखिरी गेंद पर स्ट्राइक थी Manish Pandey के पास। Manish Pandey ने कुछ नहीं किया, बल्ले से गेंद लग गई, तेजी से भागे और टीम इंडिया अगर जीती तो वेस्ट इंडीज की मिस फील्डिंग की वजह से, वरना ये मैच तो वेस्ट इंडीज ले ही गया था, या यूं कहते हैं कि मैच टाई हो गया था। सभी फील्डर्स नीचे लेटकर रो पड़े क्योंकि उनके हाथ से मैच जा चुका था। टीम इंडिया के पांडे ने, या कहे कि उन्हीं के फील्डर्स ने मैच हरा दिया। वाकई बेहद रोमांच स्थिति यहां पर देखने को मिली और अगर आपने भी ये मैच देखा है तो आपको कितना रोमांच दिखाई दिया कमेंट कर बताएं। साथ ही इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और Headlines Sports को अभी सब्सक्राइब जरूर कीजिए।